उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में गीता प्रेस दुनिया में हिंदू धार्मिक ग्रंथों की सबसे बड़ी प्रकाशक है। इस संस्था की स्थापना साल 1923 में हुई थी। सौ साल पुरानी गीता प्रेस के पास अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद से Ramcharitmanas और दूसरी धार्मिक पुस्तकों के ऑर्डर्स का अंबार लग गया है।
जो Ramcharitmanas की मांग किया है, क्या पुस्तकों की तो हमारे सब मांग बहुत ज़बरदस्त है और इसका कारण भी है कि सौ वर्ष का जो पाठकों का विश्वास गीता प्रेस के ऊपर है, इसलिए वो Ramcharitmanas भी किसी और जगह की पढ़ना ही नहीं चाहते। लोग बांटने के लिए भी Ramcharitmanas यहाँ से ले रहे हैं बड़ी मात्रा में और लोगों को प्रेरित भी कर रहे हैं। अब एक नई परंपरा और देखने में आ रही है कि लोग गिफ्ट कर रहे हैं Ramcharitmanas का, किसी भी आयोजन पर किसी को अगर कुछ देना है तो गिफ्ट भी कर रहे हैं।
मांग में बढ़ोतरी को देखते हुए गीता प्रेस ने जापान और जर्मनी जैसे देशों से करोड़ों रुपए की हाईटेक प्रिंटिंग मशीनें खरीदी हैं, जो एक घंटे में 1600 से ज्यादा पुस्तकें छापने की क्षमता रखती हैं।
तीन मशीनें आई हैं और इसकी लागत कुल लगभग नौ करोड़ रुपए है। वैसे हम लोगों ने इस बार प्रकाशन के कामों पर जो हमारे और संसाधन हैं सबको मिला के लगभग ग्यारह करोड़ रुपए हम लोगों ने खर्च किया है। और अभी बाइंडिंग की और मशीन की खोजबीन चालू है, जो जिल्द बनाने वाली मशीन है, और एक मशीन अभी जो जापान से आनी है वो कल दिल्ली पहुंच जाएगी, उसके बाद वहां से रवाना होकर जल्दी यहाँ आएगी।
हाईटेक नई मशीनों के जरिए फोटो के साथ रंगीन पेजों की छपाई हो रही है और बड़ी संख्या में छपाई का काम चल रहा है।